नवरात्रि सजावट के कुछ मनमोहक नज़ारे, श्री माता वैष्णो देवी जी की यात्रा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ इस वीडियो के माध्यम से आज आपको मिलने वाली हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशन, स्वागत है आप सभी का vishan da vlogs पर। जय माता दी, आप सब लोगों को जय माता दी। सबसे पहले तो मैं माफ़ी चाहूँगा, काफ़ी समय बाद श्री माता वैष्णो देवी जी की यात्रा से संबंधित वीडियो इस चैनल पर आ रही है। काफ़ी ज़्यादा व्यस्तता होने के कारण ऐसा हो रहा है। तो चलिए आज हम आपको नवरात्रि की सजावट के बेहतरीन मनमोहक नज़ारे इस वीडियो के माध्यम से दिखाने वाले हैं। साथ में बहुत सारी अपडेट्स, बहुत सारी जानकारियाँ मिलने वाली हैं। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों, नवरात्रि का समय है और इस समय में आप सब लोगों को पता है माता रानी के भवन पर किस तरह की रौनक, किस तरह की चहल पहल रहती है, किस तरीके के नज़ारे देखने को मिलते हैं। बेहतरीन डेकोरेशन, बहुत ही खूबसूरत नज़ारे देखने को मिलते हैं माता रानी के भवन पर नवरात्र के समय में। अगर आपका प्लान बन चुका है श्री माता वैष्णो देवी जी की यात्रा करने का नवरात्र के समय में, तो आप काफ़ी ज़्यादा भाग्यशाली हैं। माता रानी का बुलावा आप सब लोगों को नवरात्र के समय में आया है। तो दोस्तों, हमारी तरह जिन लोगों के लिए माता रानी का बुलावा नहीं आया है नवरात्र के समय में, कोशिश करते हैं घर बैठे बैठे इन मनमोहक नज़ारों को मोबाइल के माध्यम से, यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सब लोगों तक पहुंचाया जाए। अभी आप देख सकते हैं पिछली बार का डेकोरेशन और इस बार का डेकोरेशन में कितना अलग अंतर रहता है, अलग अलग डिज़ाइन रहते हैं। आप सब लोगों को पता है देश विदेशों से यहाँ पर फूल लाए जाते हैं। फूलों की सुगंध इस समय पूरे त्रिकुटा पर्वत पर फैली हुई होगी और वो चीज़ मैं महसूस कर पा रहा हूँ दोस्तों। पिछले तीन चार नवरात्र से मैं लगातार माता रानी के भवन पर रहता था और ये सारे नज़ारे आप सब लोगों को डेली अपडेट मिलती थी, लेकिन अभी फ़िलहाल ऐसा नहीं हो पा रहा है। देख सकते हैं रात के समय में माता रानी के भवन पर यहाँ पर ये कर्मचारी कितना ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं और कितनी ज़्यादा मेहनत करते हैं। ये हम सब लोगों के लिए, माता रानी के लिए, माता रानी इन सब लोगों को भी खुश रखे हमेशा, जो इतना ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं रात दिन हमारे लिए इस तरीके से माता रानी के भवन को सजाते हैं। देख सकते हैं पिछले बार यहाँ पर डेकोरेशन कुछ अलग तरीके का था, अगर आप सब लोगों ने वीडियो के माध्यम से देखा होगा। अगर आप लोग माता रानी के भवन पर आने का प्लान बना रहे हैं नवरात्रि के समय में, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप आप लोग नवरात्रि के समय में कब माता रानी के भवन पर जा रहे हैं। इन बेहतरीन नज़ारों के साथ साथ बात करते हैं यात्रा अपडेट की। अगर आपका प्लान बन रहा है नवरात्रि के समय में माता रानी के भवन पर जाने का, तो आपको काफ़ी भीड़ का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि बहुत सारे श्रद्धालु माता रानी का आशीर्वाद लेने नवरात्रि के समय में यहाँ पर पहुँचते हैं। ऑनलाइन बुकिंग यात्रा पर्ची की आप ज़रूर करवा लीजिएगा, ताकि आप जल्दी से जाकर एफ आर I D card प्राप्त कर सकें। और बहुत सारे काउंटर हैं कटरा में, रेलवे स्टेशन पर हो या फिर बस स्टैंड पर हो, तो वहाँ पर जहाँ पर भी कम भीड़ आपको देखने को मिल रही है, जल्दी से जल्दी जाकर FRID card प्राप्त कर सकते हैं। एक नवरात्रि से श्री माता वैष्णो देवी जी के अटका आरती के शाम का समय चेंज हो जाता है। जो आज तक आरती सात बीस से शुरू हुआ करती थी, अब वो छः बीस से शुरू होगी। तो अगर आप लोग श्री माता वैष्णो देवी जी की यात्रा कर रहे हैं, शाम के समय में भवन पर पहुंचने वाले होते हैं, तो साढ़े पाँच से पहले पहुंचकर दर्शन कर लीजिएगा। अगर आप साढ़े पाँच बजे के बाद पहुंचते हैं तो फिर आपके दर्शन आठ बजे के बाद होंगे, क्योंकि छः बीस से आठ बजे तक माता रानी की आरती होती है, उस समय दर्शन नहीं होते हैं। तो इस बात का आप खास ध्यान रखिएगा। कोशिश करें कि यात्रा की शुरुआत सुबह जल्दी करें और शाम तक वापस कटरा पहुंचने का प्रयास करें, क्योंकि माता रानी के भवन पर इतनी ज़्यादा मात्रा में रात में विश्राम करने की व्यवस्था नहीं होती है बहुत ज़्यादा, तो ज़्यादा भीड़ होने पर वहाँ पर आपको जगह नहीं मिलती है। तो कोशिश करें आप माता रानी की यात्रा जो है सुबह जल्दी शुरू करें और शाम तक वापस कटरा पहुँचने का प्रयास करें। माता रानी के भवन पर भीड़ भाड़ होती है तो छोटे बच्चों का खास ध्यान रखिएगा। अगर आपके साथ में छोटे बच्चे यात्रा कर रहे हैं, आठ नौ साल के बच्चे जो पैदल चल सकते हैं, अगर वो यात्रा कर रहे हैं तो उनका खास ध्यान रखिएगा, उनका हाथ पकड़ कर रखिएगा। बहुत सारे लोगों के बच्चे हाथ से छूट जाते हैं और अलग-अलग हो जाते हैं, फिर काफ़ी देर तक काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो अपने छोटे बच्चों का खास ध्यान रखिएगा। साथ साथ में ये वीडियो आपको कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। माता रानी के इस भवन के नए ताज़े नज़ारों का आनंद लेते लेते कमेंट सेक्शन में जय माता दी का नारा एक बार ज़रूर लगा दीजिएगा। रात के समय में बेहद मनमोहक खूबसूरत नज़ारों का आनंद अभी आप ले पा रहे हैं। माता रानी का भवन लगभग लगभग तैयार हो चुका है नवरात्रि के लिए। इतना खूबसूरत लगता है माता रानी का भवन, ये चीज़ आप सब लोग महसूस कर सकते हो। जो लोग भी यात्रा पर गए हैं नवरात्रि के समय में, उस समय माता रानी के भवन से वापस आने का दिल नहीं करता है। रात कब यहाँ पर चार पाँच घंटे पाँच छः घंटे बीत चुके हैं कुछ पता नहीं चलता है। जब माता रानी के भवन पर रात के समय में हो या फिर दिन के समय में हो, नवरात्र के समय की रौनक ही अलग रहती है दोस्तों। तो दोस्तों आज की ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। माता रानी के पवित्र भवन पर हुई खूबसूरत सजावट को आपके अपनों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलेंगे फिर एक और नई अपडेट वाली वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, माता रानी का नाम जपते रहिए, vishan da vlogs देखते रहिए। जय माता दी।
तेरा केड़ा मुल्ल लगना, तेरा केड़ा मुल्ल लगना, मुल्ल लगना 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 केड़ा मुल्ल लगना, मुल्ल लगना, मुल्ल लगना, मुल्ल लगना केड़ा मुल्ल लगना, माए बच्चियाँ नूं दे दीदार केड़ा तेरा मुल्ल लगना, तेरा केड़ा मुल्ल लगना।